Levels का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Levels का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो लेवल का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Levels, यानी कि एक से ज़्यादा लेवल को हम Levels कहते हैं। और लेवल का अर्थ होता है स्तर, दर्जा, सतह, समभूमि, कायदा, नियम, बराबरी, समतल, समभाव, समबुद्धि या समान स्तरीय यानी कि बराबर के लेवल का। तो एक से ज़्यादा स्तरों को, दर्जों या समान स्तरीयों को हम Levels कहते हैं। इसके अलावा लेवल का इस्तेमाल वर्ब के रूप में भी किया जाता है और वर्ब के रूप में लेवल का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस में ही शीट या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग उसके साथ एस लगाते हैं जिससे Levels बनता है। और Levels का अर्थ होता है कि लेवल करता है या करती है या कर देता है या कर देती है। और लेवल करने का अर्थ होता है बराबर करना, चौरस करना, समान स्तर का बनाना यानी कि एक ही लेवल का एक ही दर्जे का बना देना, फेंकना, लक्ष्य करना, समतल करना, चलाना या नाश करना। तो Levels का मतलब हुआ कि बराबर करता है या करती है या कर देता है या कर देती है, चौरस करता है या करती है, या इसी तरीके से नाश करता है या करती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि बगीचे को दो स्तरों पर व्यवस्थित किया गया है तो आप कहेंगे the garden is arranged on two levels, the garden is arranged on two levels. या अगर आप ये कहना चाहें कि कमाई का स्तर अभी भी बढ़ रहा है तो आप कहेंगे Levels of earnings are still rising, Levels of earnings are still rising.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।